जी हाँ दोस्तों, मैं हूं तन्मय, स्वागत है मेरा इस YouTube channel Tanmay self creation को। तो दोस्तों आज का वीडियो में एक जो चीज़ मैं बनाने वाला हूं वो है हमारा पावर सर्किट। तो पावर सर्किट क्या होता है, तो आपने देखा होगा जो ट्रांसफार्मर सॉरी वो जो बैटरी वगैरह जो चार्ज करते हैं हम, जो घर में जो कार का बैटरी, ट्रक का बैटरी, जो भी हमारा जो बाइक का बैटरी जो भी हम यूज करते हैं उसको हम चार्ज करते हैं। तो उसी चार्जर के लिए, उसको चार्ज करने के लिए आपको एक पावर सर्किट जरूरत है। तो वो पावर सर्किट कैसे काम करेगा और कैसे तरह हम उसको तैयार करेंगे तो डिटेल्स वगैरह मैं बताऊंगा। तो ये पावर सर्किट आपको ऐसे तरह आपको दिखेगा। तो पावर सर्किट के इसका अंदर जो भी कंपोनेंट वगैरह लगा हुआ है वो कैसे तरह उसका इसका रेटिंग कैसे तरह हम यूज करेंगे तो डिटेल्स में बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को फास्ट लास्ट तक देखिए। और दोस्तों वीडियो और चैनल पे आप नया है तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको दबाकर ऑल वाला नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि जब भी मैं ऐसे तरह नया नया वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा इस चैनल में तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो दोस्तों ये पावर सर्किट कैसे बनता है, तो ये तो ऊपर वाला बॉडी है, उसका नीचे वाला जो बॉडी उसका जो सर्किट वगैरह है उसको मैं सिर्फ बताऊंगा। तो ये बॉडी आप खुद भी लगा सकते हो। तो ये आपको अट्रैक्टिव लगाने के लिए और कुछ जगह में एक जगह से दूसरी जगह को लेने के लिए ये बॉडी के साथ आपको ये जो सॉकेट वगैरह दिया हुआ है सब कुछ लग जाएगा। तो ये डिटेल्स में बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो के साथ बने रहिए। चलते हैं दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हमको जो पावर सर्किट जो बनाएंगे उसके लिए क्या क्या चीज़ चाहिए, उसका कंपोनेंट वगैरह जो भी कुछ चाहिए पहले उसके देख लेते हैं। उसके बाद उसको कैसे तैयार करेंगे मैं डिटेल्स बताऊंगा। तो दोस्तों वो जो पावर सर्किट हम बनाएंगे तो बहुत सारा टाइप का पावर सर्किट होता है। ये नहीं कि हम एक ही बैटरी, मतलब वो जो बीस बैटरी तो बहुत सारा एज का बैटरी आता है, सेवन पॉइंट टू एज से लेकर और उसी हिसाब से वो हमारा जो इन्वर्टर बैटरी दो सौ बीस एच, डेढ़ सौ एच जो जो टेम्पो वगैरह का जो आता है जो बैटरी वो सिक्सटी फाइव एच का बैटरी जो आता है, तो उसी हिसाब से हमको उसको चार्ज करना पड़ेगा। तो इस वीडियो में बताऊंगा सिर्फ उसका जो पावर सर्किट जो बनाएंगे, वो जो बैटरी चार्जर बनाएंगे कौन कौन सा कंपोनेंट लेंगे और कैसे तरह उसको कनेक्शन करेंगे वो सिर्फ मैं बताऊंगा। तो आप जैसे तरह मैं भी बता दूंगा आपको कैसे तरह उसका मतलब कितना वैल्यू का आप कंपोनेंट लेंगे और ट्रांसफार्मर वगैरह कितना एम्पियर का लेंगे, कितना वोल्टेज का लेंगे, डिटेल्स उसी हिसाब से हमारा जितना हिसाब से हमारा बैटरी चार्ज होगा उसी हिसाब से हमारा करंट और उसी करंट का और उसी रेटिंग का हम ट्रांसफार्मर और कंपोनेंट वगैरह यूज करेंगे। तो सबसे पहले हमको चाहिए यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर। तो ये जो ट्रांसफार्मर होगा हमारा, ये जो हमारा step down transformer, step down मतलब ये जो हमारा टू टोन, इसका मतलब क्या होता है ना, इसका इनपुट हम देंगे टू ट्वेंटी वोल्ट एसी देंगे और इसका जो आउटपुट निकलेगा ट्वेल्व वोल्ट डीसी निकले, मतलब ट्वेल्व वोल्ट एसी निकलेगा। तो ये हमारा जो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। तो वो या इसका भी कंपनी वगैरह है, तो केल्टन केल्ट्रॉन जो कंपनी होता है वो थोड़ा बहुत ही बढ़िया सा कंपनी है, तो उसको मैं यूज कर रहा हूँ। तो केल्ट्रॉन कंपनी आप ले सकते हो और जो भी आप दूसरा वाला कंपनी भी ले सकते हो। यहाँ पे लिखा हुआ है कि 220 वोल्ट जो एम्पियर 2 एम्पियर का है, और यहाँ पे आउटपुट निकलेगा 12 वोल्ट एसी निकलेगा, डीसी नहीं। लेकिन मतलब इसकी जो ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है ना, हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज कन्वर्ट करेगा और लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज कन्वर्ट करेगा। ये जो एसी सिर्फ कन्वर्ट करेगा। ये हमारा टोटल कॉपर वाइंडिंग है। तो ये ट्रांसफार्मर चला गया। उसके बाद हमको चाहिए एक पावर कॉर्ड। तो यहाँ पर देखिए ये जो पावर कॉर्ड मैं ले रखा हूँ, तो ये टेम्पररी मैं कनेक्शन करूंगा। ये जो मैं पावर सर्किट बनाकर रखा हूँ मैं, ये जो है मेरा 4 एम्पियर का पावर सर्किट में बनाकर रखा हूँ। तो ये जो मैं लूंगा, ये जो ट्रांसफार्मर, ये मैं 2 एम्पियर का लूंगा, क्योंकि मैं जो पावर सर्किट बनाऊंगा 2 एम्पियर बनाऊंगा और जो बैटरी चार्जर बनाऊंगा 2 एम्पियर का। तो यहाँ पे पावर सर्किट में जो चार्जर एक लूंगा, तो पावर कॉर्ड इसको बोलते हैं, और बैटरी क्लैम्प दोनों लूंगा। तो इसका आपका मर्जी, बड़ा वाला ले सकते हो, छोटा वाला भी ले सकते हो। और दोस्तों उसके लिए आपको डायोड चाहिए, तो डायोड का ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ, तो जाकर देख लीजिए, और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका वीडियो का लिंक दे दूंगा, जाकर देख लीजिए। ये जो डायोड आपको मिलेगा, ये जो मैं डायोड यहाँ पे यूज करूंगा 3 एम्पियर डायोड यूज करूंगा। तो क्यों मैं 3 एम्पियर डायोड यूज कर रहा हूँ, हम तो 1 एम्पियर यूज कर सकते यूज यूज कर सकते हैं। तो मैं बताऊंगा डिटेल्स। तो डायोड में 4 लूंगा। उसके बाद मैं इंडिकेटर मतलब चलाने के लिए मैं एक जो वन के का रजिस्टर का क्वार्टर वाट का ले चुका हूँ, और यहाँ पे एक एलईडी ले चुका हूँ। तो और जो उसका जो और एक तो जो कंपोनेंट है हमारा कैपेसिटर। तो कैपेसिटर उसका कि, कितना हिसाब से हम कितना एम्पियर हमारा जो ट्रांसफार्मर होगा और कितना एम्पियर का वो जो कैपेसिटर वैल्यू होगा, तो डिटेल्स वगैरह मैं बताऊंगा। यहाँ पे जो कैपेसिटर का वैल्यू मैं ले रखा हूँ दो हज़ार दो सौ म्यू एफ का 35 वोल्ट का कैपेसिटर मैं लगा रखा हूँ। तो अभी मैं स्टार्ट करूंगा, तो कैसे तरह मैं बनाऊंगा दोस्तों इस सर्किट को।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो यहाँ पे पहले क्या करूंगा ना, मान लो कि आप नया जो ट्रांसफार्मर ले आ रहे हैं, मान लो कि यहाँ पे ये तो कंपनी जो जो दुकान में खरीद कर ले आएंगे तो वो तो आपको टेस्ट करके नहीं देगा, तो टेस्ट करके टेस्ट करके ले आएंगे तो वो अच्छा रहेगा। और आप खुद कैसे टेस्ट करेंगे, तो यहाँ पे देखिए मल्टीमीटर, यहाँ पे आपको ये जो कंटिन्यूटी में आपको सेटिंग करना होगा, ये जो कंटिन्यूटी पर आपको रखना पड़ेगा। कंटिन्यूटी रखने पर ये जो हमारा आउटपुट निकल रहा है उसका ट्रांसफार्मर का ट्रांसफार्मर का आउटपुट के जो 12 वोल्ट डीसी, उसी दोनों टर्मिनल को आपको ये कंटिन्यूटी जैसे तरह हम शॉर्ट करेंगे, ये जो बीप दे रहा है तो यहाँ पे दोनों टर्मिनल को आपको यहाँ पे लगा देना पड़ेगा। ये देखिए लगा देने के बाद देखिए कुछ बीप आ रहा है, मतलब ये जो हमारा टर्मिनल सही है, मतलब एक मतलब ये जो सेकेंडरी टर्मिनल होता है ना, जो प्राइमरी एक साइड होता है, सेकेंडरी होता है, तो इनपुट होता है प्राइमरी और आउटपुट होता है सेकेंडरी। तो ये हमारा सेकेंडरी टर्मिनल ठीक है। तो उसी तरह प्राइमरी साइड भी मैं जो टेस्ट करूंगा तो उसी का भी दो टर्मिनल को मैं कनेक्शन करूंगा। ये देखिए आवाज हो रहा है, मतलब ये हमारा ट्रांसफार्मर सही है। तो ये ट्रांसफार्मर चला गया। तो यहाँ पे मैं एक बात करना चाहता हूँ, पहले ये सर्किट को देख लो। यहाँ पे मैं सर्किट जो डायग्राम करके रखा हूँ, ये सर्किट को पहले हम देख लेते हैं। तो इसका कनेक्शन वगैरह मैं आपको यहाँ सर्किट में बता से बता देता हूँ। तो ये जो मेरा टोटल जो यहाँ पे जो कवर में करके रखा हूँ ये मेरा ट्रांसफार्मर हो गया, ये मेरा है ट्रांसफार्मर हो गया। ये मेरा स्टेप डाउन का ट्रांसफर होता है और ये 220 वोल्ट एसी से 12 वोल्ट एसी को कन्वर्ट करेगा और इनपुट होगा इसका जो 220 वोल्ट एसी और ये हमारा आउटपुट। तो उसके बाद आपको डायोड जो डायोड लगाकर ब्रिज रेक्टिफायर बनाना पड़ेगा। तो ब्रिज रेक्टिफायर का ऊपर मैं अलग सा वीडियो डाल चुका हूँ, जाकर देख लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया दिया हूँ। तो यहाँ पे जो मैं ब्रिज रेक्टिफायर बनाऊंगा ये मैं थ्री एम्पियर डायोड ले रखा हूँ। तो इसका जो थ्री एम्पियर डायोड होता है, क्योंकि यहाँ पे जो I N five four zero eight जो होता है ये हमारा थ्री एम्पियर का डायोड होता है। तो उसका डिटेल्स मैं डायोड को पूरे वीडियो में डाल चुका हूँ, जाकर देख लीजिए, उसको डिटेल्स पता चल जाएगा कि कौन सा वाला डायोड है, कैसे तरह हम जानेंगे कि एक इतना एम्पियर का है। तो ये चला गया डायोड, चार डायोड में ले रखा हूँ, लेकर के यहाँ पे बनाऊंगा। और ये जो ये चला गया डायोड, डायोड के बाद यहाँ पे कैपेसिटर यूज किया हूँ। तो कैपेसिटर का पॉजिटिव पॉजिटिव और नेगेटिव, तो ये जो है इसका पॉजिटिव साइड और ये जो हमारा नेगेटिव साइड, तो इसको कैपेसिटर यहाँ पे यूज करूंगा। उसके बाद कनेक्शन होके तब उसका पॉजिटिव जो आएगा उसका जो एलईडी में लगाऊंगा। तो यहाँ पे रजिस्टर लगाकर यहाँ पे पॉजिटिव को एलईडी और इसका जो आउटपुट निकलेगा 15 से 18 वोल्ट निकलेगा। तो यहाँ पे और एक बात बोलना चाहता हूँ, यहाँ पे जो मैं जो ट्रांसफार्मर यूज कर रहा हूँ अभी मैं जो आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकल करके, ये जो हमारा ये ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर हमारा टू एम्पियर का होता है, क्योंकि यहाँ जो एसी निकल रहा है यहाँ पे अच्छे से देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है 230 वोल्ट टू एम्पियर का ट्रांसफार्मर, क्योंकि वोल्टेज हमारा तो निकल गया यहाँ पे 12 वोल्ट एसी, उसका जो ट्रांसफार्मर होता है टू एम्पियर का होता है। तो डायोड के जो वीडियो में बता रहा था, डायोड में भी बता रहा था कि इतना एम्पियर का डायोड है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, ये जो ब्रिज रेक्टिफायर हम बनाएंगे उसी हिसाब से हम डायोड लगाएंगे। तो डायोड का जो एम्पियर होता है डेढ़ एम्पियर दो एम्पियर आता है, तो मेरे पास दो एम्पियर अवेलेबल नहीं है डायोड, तो मेरे पास तीन एम्पियर का डायोड है। तो ये मेरा जो ट्रांसफार्मर का आउटपुट आता है ये हमारा टू एम्पियर आता है और ये जो हमारा डायोड होता है थ्री एम्पियर होता है। तो ये जितना भी एम्पियर होगा उसी उसी एम्पियर का ज़्यादा एम्पियर के हम डायोड लेंगे। मतलब यहाँ पे मान लो कि दो टू एम्पियर आ रहा है, तो यहाँ पे हम वन एम्पियर का डायोड लगाकर ब्रिज रेक्टिफायर बनाएंगे तो हमारा ये रेक्टिफायर मतलब खराब हो जाएगा। तो इसलिए मेरा टू एम्पियर जो आउटपुट निकल रहा है, यहाँ पे मैं डायोड यूज किया हूँ थ्री एम्पियर का डायोड, तो वो मेकअप होके ठीक हो रहेगा मेरे लिए। तो यहाँ पे क्या होता है ना, इस जो थ्री एम्पियर डायोड लेकर मैं पहले ब्रिज रेक्टिफायर बनाऊंगा, ब्रिज रेक्टिफायर लगा, लगा देने के बाद उसके बाद जो होता है कैपेसिटर का यूज कैसे तरह करेंगे। तो डायोड चला गया, मान लो कि आप सिक्स एम्पियर का मतलब चार एम्पियर का डायोड जो ट्रांसफार्मर आप यूज कर रहे हो, तो आपको सिक्स एम्पियर चार एम्पियर का ज़्यादा आप पाँच एम्पियर या छः एम्पियर का डायोड आप यूज कर सकते हो। ये देखिए छः वाला जो एम्पियर होता है, छः एम्पियर का वाला जो डायोड, ये वाला डायोड आप यूज कर सकते हो, इसको यूज करना होगा। उसके बाद जो होता है कैपेसिटर, कैपेसिटर का वैल्यू कैसे तरह हम यूज करेंगे। तो दोस्तों हमारा जो होता है एक मिली एम्पियर जो जो मतलब एक एम्पियर जो होता है हजार मिली एम्पियर होता है, उसी हिसाब से जो एक जो उसका जो कैपेसिटर का वैल्यू होता है ये जो फाराडे होता है, तो यहाँ पे जो ये जो two two thousand two hundred mu F जो है माइक्रो फाराडे इसका जो वैल्यू होता है। तो मतलब कि ये हमारा जितना एम्पियर का हमारा जो ट्रांसफार्मर होगा, मान लीजिए हमारा वन एम्पियर का ट्रांसफार्मर हम यूज करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो वोल्टेज को छोड़ लीजिए उसका जो वैल्यू होता है दो ये कि हजार म्यू एफ का कैपेसिटर आता है। म्यू एफ का मतलब वन एम्पियर, जैसे तरह हजार मिली एम्पियर होता है, तरह वन फाराडे मतलब हजार माइक्रो फाराडे, तो ऐसे तरह इसका जो वैल्यू होता है। तो हमारा जो ट्रांसफार्मर होगा वन एम्पियर, तो यहाँ पे हमारा एक हजार और उसका ज्यादा म्यू एफ का हम कैपेसिटर लगाएंगे। मान लो कि यहाँ पे हमारा दो हजार का मतलब दो एम्पियर का आ रहा है करंट, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे दो हजार से ऊपर, दो हजार का ऊपर जो म्यू एफ का वैल्यू होता है उसका यूज करेंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ दो सौ, दो हजार दो सौ म्यू एफ का मैं कैपेसिटर यूज कर रहा हूँ। तो इसी तरह जो वैल्यू होता है उसका, उसके बाद होता है वोल्टेज। तो वोल्टेज का बात करूंगा तो इसका वोल्टेज का कुछ जरूरत नहीं, मतलब जरूरत नहीं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है वोल्टेज। तो यहाँ पे क्या होता है ना, आपका जो वोल्टेज आ रहा है यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट आ रहा है, तो ये ट्वेल्व वोल्ट का ऊपर आपको कैपेसिटर का वोल्टेज का वैल्यू आपको उसी हिसाब से लगाना पड़ेगा। मान लीजिए यहाँ पे चौबीस वोल्ट आ रहा है तो आपको यहाँ पे तीस वोल्ट, चौबीस वोल्ट का ऊपर का कैपेसिटर का वैल्यू जो वोल्टेज यूज करना होगा। और यहाँ पे जो कम ट्रांसफार्मर ट्वेल्व वोल्ट आ रहा है तो ट्वेल्व वोल्ट का ऊपर आपका कैपेसिटर का जो वोल्टेज वैल्यू आपको यूज करना होगा। वोल्टेज वैल्यू और उसका जो रेटिंग होता है वो जो म्यू एफ जो होता है उसका उसी हिसाब से आपको यूज करना होगा। तो यहाँ पे मैं two ampere use two ampere का ट्रांसफार्मर यूज किया हूँ, तो उसी हिसाब से दो हजार दो सौ म्यू एफ का मैं कैपेसिटर यहाँ पे यूज करूंगा। उसके बाद रजिस्टर तो मैं बोल दिया हूँ वन, वन के का रजिस्टर क्वार्टर वाट का मैं यूज कर रहा हूँ। अब मान लो कि चार एम्पियर का यूज कर रहे हैं, चार एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज कर रही है, तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पे हाफ वाट या वन वाट में लगा सकते हो। तो आप यहाँ पे एक बार हाफ वाट लगाओ, मान लो कि हमारा यदि आपका एलईडी जो कट गया है तो यहाँ पे आप वन वाट भी लगा सकते हो, तो ये ठीक काम करेगा। तो ये जो है दूसरा वाला कैपेसिटर है, तो मेरा जो ये वाला सर्किट में लगा कर रखा हूँ, ये मेरा चार एम्पियर का जो रेक्टिफायर है। तो चार एम्पियर का जो ये मेरा ट्रांसफार्मर लगा रखा हूँ, ये मेरा जो कैल्ट्रॉन कंपनी का रखा है, चार एम्पियर का मेरा ये ट्रांसफार्मर। देखिए यहाँ पे देखिए चार एम्पियर का मेरा ट्रांसफार्मर है, ये मेरा चार एम्पियर का ट्रांसफार्मर है। तो चार एम्पियर ट्रांसफार्मर है। यहाँ पे जो मैं कैपेसिटर लगा रखा हूँ, ये जो मेरा कैपेसिटर पैंतीस वोल्ट का चार हजार सात सौ, मतलब ये चार एम्पियर का मेरा जो करंट आ रहा है, तो उसी हिसाब से मैं उसका जो कैपेसिटर, ये देखिए ये वाला कैपेसिटर वहीं पे लगा कर रखा हूँ। ये मेरा चार हजार सात सौ म्यू एफ का, ये मेरा पचास वोल्ट का है, ये मेरा पैंतीस वोल्ट का है, पैंतीस वोल्ट का मैं यूज कर रखा हूँ। तो ज्यादा वोल्ट भी नहीं देंगे, अप्रोक्सीमेटली जितना ही वोल्ट उसका आसपास दस पंद्रह वोल्ट के बीच में आपको ये कैपेसिटर का वैल्यू लगाना पड़ेगा। ये चला गया। उसका जो ब्रिज रेक्टिफायर मैं यहाँ पे ब्लैक टेप की मदद से करके रखा हूँ। ये जो ब्रिज रेक्टिफायर होता है ये हमारा मैं सिक्स एम्पियर डायोड के लगाकर ये ब्रिज रेक्टिफायर में बनाकर रखा हूँ। तो इसका डिटेल्स कनेक्शन में बताऊंगा। ये जो मैं खुद का बनाया हूँ तो ये मेरा आ, कुछ डिजाइन करने के लिए यहाँ पे पावर वगैरह स्विच वगैरह कुछ करके रखा हूँ। तो ये आपका मर्जी कैसे तरह बनाएंगे। सिर्फ मैं इसका अंदर का कनेक्शन पहले मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैं ब्रिज रेक्टिफायर पहले कनेक्शन कर लेता हूँ, तो वीडियो के साथ बने रहिए, मैं ब्रिज रेक्टिफायर बनाकर दिखाऊंगा आपको।
तो दोस्तों।
तो यहाँ पे देखिए मैं ब्रिज रेक्टिफायर बना चुका हूँ। इसका जो पॉजिटिव साइड जो सिल्वर कलर का है, तो ये देखिए जो सिल्वर कलर का है, तो सिल्वर कलर का एक पॉजिटिव साइड में करके रखा हूँ और नेगेटिव साइड यहाँ पे, और जिस तरह यहाँ पे कनेक्शन हो रखा है इसी तरह मैं करके चुका हूँ। तो यहाँ पे डिटेल्स में नहीं बताऊँ क्योंकि ब्रिज रेक्टिफायर के ऊपर मैं अलग साइड वीडियो में डाल चुका हूँ, तो वहीं पे जाकर देख लीजिए। यहाँ पे मैं कैपेसिटर जो लगाऊंगा, तो यहाँ पे जो कैपेसिटर लगाऊंगा इसका जो नेगेटिव टर्मिनल होता है, देखिए जो ब्लैक कलर आप देख रही है माइनस माइनस वगैरह, तो ये हमारा नेगेटिव, और दूसरे वाला जो टाइप होता है उसका जो पॉजिटिव होता है। तो पॉजिटिव को पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ नेगेटिव पहले कनेक्शन कर देंगे, उसका जो आउटपुट टर्मिनल होगा तो ये हमारा पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव के साथ कनेक्शन कर दिया हूँ। और यहाँ पे जो दूसरे वाला जो होता है, दोस्तों मैं फिर से एक बार बता रहा हूँ, ये मैं टेम्परेरी के लिए कनेक्शन कर रखा हूँ, तो इसलिए मैं इसका लीड भी नहीं काटूंगा क्योंकि मेरा आगे में और कुछ भी काम में आ जाएगा। तो मैं टेम्परेरी कनेक्शन करके यहाँ पे रखा हूँ। तो ये देखिए पॉजिटिव को पॉजिटिव और नेगेटिव को नेगेटिव साथ कनेक्शन कर चुका हूँ यहाँ पे। तो ये चला गया हमारा ब्रिज रेक्टिफायर से। तो दोस्तों आपको एक मन में डाउट होगा कि ये जो ब्रिज रेक्टिफायर हम बना रहे हैं ये तो एसी को डीसी कन्वर्ट कर देगा, और मैं कैपेसिटर क्यों यूज कर रहा हूँ। कैपेसिटर इसलिए मैं यूज कर रहा हूँ कि कैपेसिटर एक होता है फिल्टर जो सर्किट होता है, फिल्टर कंपोनेंट होता है, क्योंकि ये जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर में जो आता है आउटपुट, ये हमारा मतलब पर्टिकुलर ये डीसी नहीं निकल रहा है, वो एसी से डीसी मिलकर आता है। तो ये फ्लक्चुएट वाला आता है एक, जो एसी के साथ पल्सेटिंग डीसी इसको बोलते हैं, तो उसका जो एसी सो एसी के साथ डीसी आता है, तो ये जो एसी को ये ब्लॉक कर देता है, ये जो कैपेसिटर हमारा एसी को ब्लॉक करता है और डीसी को पास कर देता है। तो इसलिए मैं कैपेसिटर यूज कर रहा हूँ। तो यूज भी होता है जहाँ भी हम कंपोनेंट वगैरह यूज करते हैं उसका कैपेसिटर इसलिए हम यूज करते हैं। उसका जो आता है एलईडी, तो एलईडी कैसे तरह यूज करेंगे दोस्तों, इसका जो एलईडी होता है, एलईडी का जो रजिस्टर का जो पॉजिटिव के साथ कनेक्शन करूंगा एलईडी का पॉजिटिव के साथ, तो रजिस्टर ये कनेक्शन कर दिया हूँ पॉजिटिव के साथ। और ये जो एलईडी का जो नेगेटिव होता है, नेगेटिव को इस कैपेसिटर को नेगेटिव के साथ और उसका पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ कनेक्शन कर दूंगा। तो कनेक्शन करने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मेरा पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ कनेक्शन कर दिया हूँ। उसके बाद इसका जो सावधानी से आपको करना होगा, क्योंकि दोस्तों मैं टेम्परेरी करके कर रहा हूँ, टेम्परेरी कनेक्शन करके लिए, तो आप इसको परमानेंट भी कर सकते हो। तो ये देखिए मेरा चला गया, पॉजिटिव को पॉजिटिव और नेगेटिव के नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर दिया हूँ। अभी जो आता है इसका इनपुट देंगे, तो ये जो मेरा ट्रांसफार्मर होता है, तो ट्रांसफार्मर क्या करूंगा ना, ट्रांसफार्मर का जो इनपुट जो इसका आउटपुट आएगा ट्वेल्व वोल्ट एसी, तो उसको मैं ये जो Diode का जो दूसरे टर्मिनल होता है, तो यहाँ पे जिस साइड भी हम कनेक्शन कर सकते हो, तो जिस भी साइड भी हम कनेक्शन कर सकते हो, क्योंकि ब्रिज रेक्टिफायर में बता चुका हूँ, तो जिस साइड भी आप इसको कनेक्शन करोगे तो वो सही काम करेगा। तो यहाँ पे हमारा एसी जो इनपुट हो जाएगा, ये देखो ये मैं कनेक्शन कर हूँ, थोड़ा सोल्डरिंग भी मार लगा देता हूँ। तो मुझे ये लूज कनेक्शन नहीं होगा तो सोल्डरिंग में कर देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए मैं कनेक्शन कर चुका हूँ। कनेक्शन करने के बाद उसके बाद जो आएगा इसका इनपुट, इनपुट के साथ हम पावर सर्किट डायरेक्ट ज्वाइंट कर लेंगे। इसका जो आउटपुट हो रहा है ना, ये जो आउटपुट देखिए, इसका आउटपुट के साथ मैं यहाँ पे कनेक्शन कर लेता हूँ इसका आउटपुट। तो इस वायर का जो पॉजिटिव साइड ये मेरा रेड कलर है और जो ग्रीन कलर है ये मेरा नेगेटिव साइड। तो इस कैपेसिटर को पॉजिटिव के साथ ये जो मेरा आउटपुट निकलेगा वायर का जो पॉजिटिव के साथ कनेक्शन कर लूँगा। ये देखिए पॉजिटिव को पॉजिटिव साथ कनेक्शन कर लिया हूँ, उसके बाद उसका नेगेटिव के साथ कनेक्शन करूँगा। तो आप दोस्तों फिर से मैं बता रहा हूँ, सावधानी से इसको करना होगा। तो ये शॉर्ट हो जाएगा तो आपको बहुत ही प्रॉब्लम होने वाला है। तो ये देखिए ये चला गया, हमारा टोटल सर्किट कंप्लीट हो चुका है। तो ये लास्ट में जो मेरा निकल रहा है ये मेरा जो दो टर्मिनल, ये मेरा पॉजिटिव नेगेटिव। तो यहाँ पे मैं बैटरी क्लैम्प भी यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे देखो मैं बैटरी क्लैम्प इसको इस तरह लगा कर रख देता हूँ और इसका जो नेगेटिव है नेगेटिव को भी मैं बैटरी क्लैम्प पे लगा देता हूँ। तो ये चला गया इसका पॉजिटिव नेगेटिव, इसको यहाँ पे टेस्ट करेंगे मल्टीमीटर की मदद से। और यहाँ पे क्या होता है ना, ये जो पावर कॉर्ड मैं यहाँ पे भी यूज कर सकता हूँ। यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर है तो यहाँ पे मैं पावर कॉर्ड यूज करूंगा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट इसको 220 वोल्ट एसी दे देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे पावर कॉर्ड में लगाऊंगा तो वो ज़रूरत कुछ नहीं है। 220 वोल्ट एसी में दे दूंगा यहाँ पे। तो पहले मैं इसको सीरीज में टेस्ट करूंगा, तो आपको सावधानी से इसको फिर से मैं कनेक्शन में आपको बता देता हूँ, फिर से आपको बता देता हूँ क्योंकि आपको दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे देखो ये जो 220 वोल्ट एसी हमारा जो ट्रांसफार्मर गया है, 220 वोल्ट एसी से मैं डायोड का जो कनेक्शन हो चुका है। तो यहाँ पे देखो मैं 220 वोल्ट एसी इसका ट्रांसफार्मर का अंदर चला गया। उसके बाद जो आया हमारा जो वायर आया, तो ये देखिए डायोड का जो दो टर्मिनल होता है, दूसरा वाला टर्मिनल यहाँ पे लगा दिया हूँ। इसका जो टर्मिनल आपको देखकर लगाना पड़ेगा। और इसका जो नेगेटिव के कनेक्शन हो चुका है, तो इसका नेगेटिव जो कनेक्शन हो गया कैपेसिटर का नेगेटिव और उसका जो एलईडी का नेगेटिव और इसके जो आउटपुट का नेगेटिव एक शॉर्ट होके यहाँ पे नेगेटिव के साथ कनेक्शन हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए ये जो एलईडी का नेगेटिव और ये डायोड का जो ब्रिज रेक्टिफायर का नेगेटिव साइड और ये ओआर का मेरा जो नेगेटिव कनेक्शन हो चुका है। उसके बाद उसका जो पॉजिटिव साइड है, पॉजिटिव के साथ कैपेसिटर का पॉजिटिव, रजिस्टर का जो पॉजिटिव, एलईडी का पॉजिटिव और ये डीसी आउटपुट हमारा जो निकलेगा।
ये जो जो आउटपुट निकलेगा, यहाँ पे देखिए रजिस्टर का, कैपेसिटर का पॉजिटिव और एलईडी रजिस्टर का पॉजिटिव, सभी आउटपुट मेरा निकल चुका है। तो यहाँ पे मैं टेस्ट करूंगा। तो दोस्तों टेस्ट करके मैं आपको बता देता हूँ, पहले मैं सीरीज बोर्ड में टेस्ट करूंगा, उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कैसे तरह ये काम करेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखो मैं टोटल जो सीरीज बोर्ड यहाँ पे लगा रखा हूँ, मेरा पावर आ चुका है। तो यहाँ पे मैं वायर कनेक्शन करूंगा, जो ट्रांसफार्मर का इनपुट दूंगा, उसके बाद इसका जो पावर सर्किट यहाँ पे हो गया। और यहाँ पे मेरा आउटपुट निकलने के लिए यहाँ पे जो दो टर्मिनल लगा कर रखा हूँ। तो बहुत सारा ट्रांसफार्मर इसी तरह साइलेंट भी काम करता है और बहुत सारा ट्रांसफार्मर हमारा जो वाइब्रेट करता है। तो ये थोड़ा वाइब्रेट कर रहा है क्योंकि मेरा जो जो मेरा लकड़ी का ऊपर यहाँ पे टेबल का ऊपर मैं रखा हूँ, तो इसलिए थोड़ा इसका टाइट कर देंगे तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि थोड़ा आवाज़ भी करेगा। क्योंकि जो भी हमारा भी आप देखा होगा जो हमारा जो डिस्ट्रीब्यूटर होता है, जो ट्रांसफार्मर बड़ा बड़ा ट्रांसफार्मर होता है, वो भी वाइब्रेशन करता है, क्योंकि उसका अंदर एक कॉइल रहता है तो वो वाइब्रेशन करेगा। तो उसी हिसाब से ये भी वाइब्रेशन करेगा, आपको कुछ डरने का भी जरूरत नहीं। तो यहाँ पे देखो इसका मैं इंडिकेटर ग्लो होगा। और यहाँ पे दोस्तों देखिए ये जो दूसरा जो जो टर्मिनल होता है वो शॉर्ट नहीं होगा चाहिए, क्योंकि मैं टेम्पररी के लिए कनेक्शन करके रखा हूँ, तो इसलिए मैं इसको खुला छोड़ दिया हूँ। तो आप चाहते हो तो उसे टेपिंग वगैरह करके भी लगा सकते हो। तो ये मैं कैपेसिटर चला गया, यहाँ पे मैं टेस्ट करूंगा। तो कैसे तरह टेस्ट करूंगा दोस्तों, देखिए ये जो मेरा मल्टीमीटर है, तो मल्टीमीटर का इसका जो पॉजिटिव उसका यहाँ पे देखिए यहाँ पे करके रखा हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको रीडिंग मालूम हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं रीडिंग दिखा देता हूँ। तो देखिए इसका जो पॉजिटिव और इसका नेगेटिव, तो यहाँ पे मैं पावर सप्लाई ऑन करूंगा। देखिए यहाँ पे एक एलईडी ग्लो होगा। तो देखिए ये हमारा पावर सर्किट ऑन चुका ऑन हो चुका है। तो मेरा एलईडी ग्लो कर रहा है। तो हमारा टोटल सर्किट अभी कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे क्या करूंगा ना, यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे आप वन एम्पियर का डायोड देंगे और उसका जो कैपेसिटर वैल्यू थोड़ा कम कर देंगे, तो ये हमारा सर्किट अभी जल चुका होता, क्योंकि उसका जो एम्पियर होता है टू एम्पियर, तो उसी का कम कंपोनेंट लगाएंगे तो वो जल जाएगा। तो इसलिए तो यहाँ पे देखिए इसका जो आउटपुट कैसे कौन सा निकल रहा है, इसका जो टर्मिनल के साथ इसको पॉजिटिव पॉजिटिव और नेगेटिव को नेगेटिव साथ कनेक्शन करेंगे। तो कैसे तरह थोड़ा देखा देता हूँ आपको, ये ऑन कर दिया हूँ। यहाँ पे इसका पॉजिटिव और यहाँ पे नेगेटिव दूंगा, तो इसका वोल्टेज जो आ रहा है देखिए अठारह वोल्ट के आसपास आ रहा है। अठारह वोल्ट इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे तो आपको पता चलेगा कि ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है ट्वेल्व वोल्ट आ रहा है, तो यहाँ पे अठारह वोल्ट अठारह वोल्ट क्यों आ रहा है इसका आउटपुट। तो यह इसका अंदर जो ये जो कैपेसिटर होता है ना, ये कैपेसिटर का वैल्यू मैं क्या बता रहा था, तो थर्टी फाइव जो वोल्टेज दिया हुआ हूँ, तो ये कैपेसिटर जो होता है ये स्टोर भी कर लेता है उसका वोल्टेज को, तो इसलिए आपको अठारह वोल्ट आ रहा है। तो आप बैटरी चार्ज करेंगे तो उसी हिसाब से आपका जो ट्वेल्व वोल्ट आपको मेकअप हो जाए, क्योंकि बैटरी का ऊपर आपको वोल्टेज रखना पड़ेगा। बैटरी का वोल्टेज आपका बारह वोल्ट आ रहा है, तो बारह वोल्ट के ऊपर आपको वोल्टेज से आपको देना पड़ेगा तो बैटरी चार्ज होगा, क्योंकि बड़ा से छोटा को हमारा जो ट्रांसफर होता है, जो ऊंचे जगह से नीचे जगह को हमारा जो भी पानी रखते हैं, तो बड़ा जगह में जो ऊपर वाला जो पानी होता है वो नीचे की नीचे की तरफ गिरेगा, तो उसी हिसाब से बड़ा वाला जो वोल्टेज होता है वो छोटा के तरफ वो उसका इक्वल करेगा। तो इसलिए उसका जो थोड़ा ज़्यादा आ रहा है, तो यहाँ पे एलईडी हमारा ग्लो कर रहा है। यहाँ पे देखिए मेरा वोल्टेज भी ये जो आ रहा है, ये देखिए ये चला गया अठारह पॉइंट थ्री वोल्ट। तो ये ऐसे तरह ये हमारा पावर सर्किट हमारा टोटल कंप्लीट हो चुका है। और एक बात दोस्तों, यहाँ पे मेन जो बात होता है यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ। तो ये तो हमारा हो गया पावर सर्किट कैसे बनाएंगे। तो हमारा जो बैटरी आता है, बहुत सारा टाइप का बैटरी आता है। तो आप मान लो हमारा जो मोबाइल चार्जर होता है, तो मोबाइल चार्जर हमारा 2000 से लेकर और जो छोटा वाला जो कीपैड आता था और अभी जो स्क्रीन टच आ रहा है तो पाँच हज़ार, साढ़े चार हज़ार का एम एच का जो बैटरी आता है। तो उसी हिसाब से हम जो पावर जो हमारा जो एडेप्टर यूज करते हैं, एडेप्टर हमारा वन एम्पियर का भी यूज करते हैं, टू एम्पियर का भी हम यूज करते हैं। तो वन एम्पियर मान लो कि हमारा जो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, हम वन एम्पियर एडेप्टर से हम इसको चार्ज करेंगे, वो मान लो कि डेढ़ घंटा या दो घंटा में चार्ज हो जाएगा। तो हम वो जो एडेप्टर चेंज कर देंगे उसका एम्पियर दो एम्पियर या तीन एम्पियर का चार्जर चार्जर हम यूज करेंगे। तो वो क्या होगा, वो जो डेढ़ घंटा मुझे लगता था वन एम्पियर में, तो टू एम्पियर के मुझे ए, मतलब तीस मिनट या पैंतालीस मिनट लगेगा। उसी हिसाब से उसका टाइम कम जाए कम हो जाएगा। तो हम तीन एम्पियर लेंगे तो उसी हिसाब से और भी टाइम ज़्यादा कम हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है ना, ये जो बैटरी हम यूज करते हैं तो उसका एक रेटिंग होता है कि वोल्ट जो बैटरी हम चार्ज करेंगे उस जो चार्जिंग का जो उसका रे, एक रेटिंग देता है कि इतना वोल्ट और इतना करंट के आप इसको चार्ज कर सकते हो। तो ये क्या होता है ना, और एक बात दोस्तों, यहाँ पे मान लो कि आप दो एम्पियर के दो एम्पियर की जगह दस एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज कर रहे हो और जो इन्वर्टर एक छोटा वाला बैटरी आता है सेवन पॉइंट टू एच का बैटरी, वो चार्ज मत कीजिए, क्योंकि इसका जो एम्पियर आ रहा है दस एम्पियर, हमारा जो बैटरी होता है सेवन एच का बैटरी, मतलब सात हज़ार मिली एम्पियर, ये हमारा दस हज़ार मिली एम्पियर, तो ये बैटरी को खराब कर सकता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो हमारा सर्किट होता है, आप मान लो कि बैटरी हमारा सेवन एम एच का बैटरी है तो आप इसको वन एम्पियर और दो एम्पियर के चार्जर से आप यूज कर सकते हो। और एक बात दोस्तों, आपको कैसे पता चलेगा कि ये हमारा बैटरी है, कितना एम्पियर का चार्जर हम इसके लिए बनाएंगे तो ये चलेगा। तो आप मान लो कि आपका पास एक कार है, तो कार का बैटरी आप यूज जो चार्ज करेंगे तो कार का बैटरी ज़्यादातर सिक्सटी फाइव एम एच के, forty five sixty five M H का बैटरी होता है, तो एच का जो बैटरी होता है उसको आप गूगल में सर्च करना होगा जाकर कि ये हमारा जो सिक्सटी फाइव एच का बैटरी होता है कितने एम्पियर का चार्जर इसको चाहिए। तो सिक्सटी फाइव ए डायरेक्ट इसको सर्च कर देंगे सिक्सटी फाइव एच का बैटरी हुई एम्पियर, चार्जर मत टाइप कीजिए, एम्पियर चार्ज थोड़ा वहीं पे टाइप टाइप कर दीजिए, वो आपको बता देगा कि कितना एम्पियर का, वहीं पे आपको मिल जाएगा कितना एम्पियर का चार्जर उसको चाहिए। तो वो जो सिक्सटी फाइव एम एच का डेढ़ सौ एम एच का बैटरी वो ज़्यादातर दस एम्पियर का ऊपर वो लेता है चार्ज। तो ये दो एम्पियर में चार्ज होगा, लेकिन यहाँ पे आपको आठ घंटा दस घंटा लग जाएगा तो उसको चार्ज करने के लिए। तो वो जो दस एम्पियर हम यूज करेंगे तो चार घंटा पाँच घंटा में जो हो जाएगा। यहाँ पे हम दो एम्पियर या चार एम्पियर यूज करेंगे तो वो हमारा दस घंटा बारह घंटा का ऊपर चार्जिंग जो टाइम ले जाएगा। उसी हिसाब से आपको बैटरी के हिसाब से आपको ये सर्किट बनाना पड़ेगा। ये तो मैं बता दिया सर्किट ऐसे तरह बनेगा। तो यहाँ पे आपको सिक्स एम्पियर डायोड भी लगा सकते हो, इसी हिसाब से आप ट्रांसफार्मर भी यूज करके जो भी आप यूज करें।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए और फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए। और और दोस्तों अच्छा लगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और कुछ भी डाउट है मुझे कमेंट कमेंट कीजिए। और मेरा व्हाट्सअप नंबर भी दिया हुआ है, मेरा चैनल को विजिट कीजिए, वहीं पर आपको मिल जाएगा, तो उसी के आप मैसेज भी कर सकते हो। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा लो, तो क्योंकि जा, जा, जैसे तरह मैं ऐसे नया नया वीडियो लेके आऊँगा मेरे चैनल में तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वाला वीडियो में कुछ नया लेकर। थैंक यू दोस्तों।